नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे Kanya Rashi के जो पति है उनका जो संपूर्ण व्यक्तित्व होता है वो किस प्रकार का होता है, मतलब उनका रहन-सहन किस प्रकार का होता है, उनके विचार किस प्रकार के होते हैं, जीवन के प्रति उनकी दृष्टि किस प्रकार की होती है, उनकी अपेक्षाएं क्या होती है, सभी के बारे में, बारे में डिटेल में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियां हैं, इन सभी बारह राशियों के जो पति या फिर पत्नी, उनका जो संपूर्ण व्यक्तित्व होता है वो किस प्रकार का होता है, इस विषय पर वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे Kanya Rashi के जो पति होते हैं वो किस प्रकार के होते हैं। कई दफ़ा यह प्रश्न पूछा जाता है जो फीमेल्स होती है, जो स्त्री वर्ग होता है उनसे, कि अगर उनका प्रेम विवाह हुआ है तो कि शादी के पहले ये व्यक्ति ऐसा नहीं था और शादी के बाद इनमें बहुत ज़्यादा बदल हुआ है, ऐसा क्यों? तो देखिए, हालांकि जो पुरुष होता है जब भी आ, मतलब पति के रोल में जाता है तो उसके जो सोच होती है, उनके जो विचार होते हैं, इसमें इस प्रकार की जो बदलाव है वो देखे जाते हैं, क्योंकि उनके ऊपर थोड़ी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है और थोड़ा सा ईगो होता है, वो हर एक राशि में सटल रूप से देखा जाता है। तो इसी वजह से जो चेंजेस है वो देखे जाते हैं। लेकिन अंतस्थ जो व्यक्ति होते हैं वो उसी प्रकार के होते हैं, नेचर के होते हैं। हालांकि वो जो नेचर है वो आपको समझ लेना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। जैसे कि हम चर्चा कर रहे हैं Kanya Rashi के जो पुरुष या फिर Kanya Rashi के पति होते हैं उसके बारे में, तो Kanya Rashi के जो व्यक्ति होते हैं या फिर पुरुष होते हैं उसके बारे में अगर देखा जाए तो इनकी जो वाणी होती है वो काफ़ी अच्छे होते हैं, इनको बोलना काफ़ी अच्छा होता है, लेकिन इनके पास प्रश्न काफ़ी देखे जाते हैं, क्यों, कब, कैसे, इस प्रकार। कई दफ़ा इनकी जो पत्नी होती है उनको इनके बारे में या फिर इन, ये यही सोचती रहेगी कि विश्वास इनका थोड़ा नहीं रहता, क्योंकि कोई भी बात अगर करनी है या फिर किसी भी विषय पर अगर चर्चा करनी है तो बारीक सारी जो भी छोटी मोटी जो बातें हैं वो जानने का प्रयत्न ये जो व्यक्ति है वो हमेशा करेंगे। तो ये बात इनमें थोड़ी सी देखी जाती है और वो बात उनमें होती है, क्योंकि Kanya Rashi के जो व्यक्ति होते हैं वो जल्दी से किस पर भरोसा नहीं करते। बोलने में तो वो बोल जाएंगे, लेकिन इसके पीछे जो बात है वो भी काफ़ी अच्छी होती है, क्योंकि इनका वैसा ही अनुभव होता है कि पूरी तरह से कोई बात की या फिर पूरी तरह से फेथ या फिर ट्रस्ट किसी पे रखा जाए तो वो ट्रस्ट फेलियर भी हो सकता है या फिर विश्वासघात भी हो सकता है। तो ये जो बातें हैं इससे थोड़ा सा, क्योंकि ये जो राशि होती है हमेशा परफेक्शन देखने वाली राशि है, मतलब हमेशा ये चाहती है कि कोई भी अगर हम निर्णय लेते हैं या फिर कोई भी बात अगर हम करते हैं वो परफेक्ट होनी चाहिए। तो इसी वजह से होता क्या है कि इनकी जो निर्णय क्षमता होती है वो थोड़ी सी कम होती है। मतलब अगर किसी भी चीज़ पर अगर निर्णय लेना है तो हाँ ना हाँ ना इसी में थोड़ा सा फंस जाते हैं, जल्दी से निर्णय नहीं ले पाते। क्योंकि होता क्या है कि अगर आप निर्णय लेते हैं तो आपको पूरी तरह से रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो लेनी होती है, और हमेशा ये चाहते हैं कि अगर वो कोई निर्णय लेते हो तो वो फेलियर ना हो। थोड़ा सा इनमें जो कॉन्फिडेंस है वो थोड़ा कम दिखाई देता है। अब ये बात थोड़ी सी देखी जाती है, कॉन्फिडेंस थोड़ा कम होने के कारण निर्णय क्षमता या फिर बाकी की जो भी बातें हैं इनमें भी वो बात दिखाई देती है। लेकिन इनकी जो इनकी जो इंटेलेक्ट लेवल होती है, बौद्धिक स्तर होता है, वो बहुत ही अच्छा होता है। छोटी से छोटी बात भी इनको काफ़ी अच्छे तरीके से याद रहती है। कोई भी बात अगर आप इनसे जानता, मतलब जीवन के हर मुद्दे पर इनकी जो जानकारी होती है वो काफ़ी अच्छे के तरीके से होती है। इसी वजह से किसी भी विषय पर अगर आप इनसे कम्युनिकेट कर, कम्युनिकेट करते हो तो काफ़ी ईजीली वो कम्युनिकेशन में आ जाते हैं और कई दफ़ा किसी भी चीज़ की इन डेप्थ जानकारी ये देती है। देखिए जो मिथुन राशि है, ये मिथुन राशि के बारे में भी ये देखा जा सकता है कि उनको भी काफ़ी मालूमात होती है, लेकिन जो इन डेप्थ जो मालूमात है वो Kanya Rashi को ज़्यादा, Kanya Rashi में ज़्यादा देखी जाती है। Kanya Rashi के जो व्यक्ति है वो हंस कर ज़्यादा अपनी जो बात है वो रखते हैं। लेकिन इनमें होता क्या है कि थोड़ा सा डिप्लोमेटिक जो नेचर है वो इनमें ज़्यादा देखा जाता है। खुद की बात वो जल्दी से कभी बताएंगे नहीं, बहुत ज़्यादा बोलकर भी खुद की बात वो ज़्यादा बताएंगे बताएंगे नहीं, लेकिन सामने वाले जो व्यक्ति है उनको वो थोड़ा सा मेजर करते हैं, उस उनको थोड़ा सा जजमेंट उनका लेते हैं या फिर उनको थोड़ा सा जज करते हैं, उसके बाद ही वो जो अपनी बात है वो रख सकते हैं। इनमें और एक जो बात है वो उनकी जो खूबी है वो देखी जाती है, थोड़े से प्रैक्टिकल होते हैं, मतलब पैसे कहाँ पर खर्च करने हैं, कैसे खर्च करने हैं, किस तरह से खर्च करने हैं, इसके बारे में इनका जो गणित होता है वो काफ़ी परफेक्ट होता है। मतलब कोई भी बात करनी है तो उसमें वो बात ज़रूर देखेंगे कि पैसे का मामला कितना है, ये बात देखिए। हालांकि इनकी जो वाणी होते हुए काफ़ी अच्छे होते हैं, कम्युनिकेशन स्किल काफ़ी अच्छा होता है, इसकी वजह से इनकी जो इमेज होती है बाकी लोगों की तरह जो इंटरेक्ट लेवल होती है वो काफ़ी अच्छी होती है। और एडजस्ट करने के लिए ये जो व्यक्ति होते हैं वो हमेशा तैयार होता है, तैयार होते हैं। मतलब बाकी की जो भी राशि हमने डिस्कस की इसके पहले, मेष या फिर सिंह राशि, ये जो राशि होते हैं वो एडजस्ट जल्दी नहीं करते, लेकिन Kanya Rashi है वो जल्दी से एडजस्ट कर लेते हैं। और एडजस्ट करने से पहले इनके मन में वो विचार भी चलते रहते हैं कि एडजस्ट होने के बाद या फिर एडजस्ट कोई अगर किसी विषय पर कर ले तो उसके बाद का जो बा, बात की जो बात है उसके ऊपर आ, आपको किस तरह से रिएक्ट करना है, तो इसका जो पूरा कैलकुलेशन है वो उसमें उनमें देखा जाता है। छोटी से छोटी बातों पर भी ये जो व्यक्ति होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा सजग देखे जाते हैं। कहीं पर आपको टूर पर निकलना है, कहीं पिकनिक पर निकलना है, किसी भी छोटी मोटी बात पर ये पहले से पूरी तरह से जानकारी हासिल करेंगे कि कहाँ जाना है, कैसे जाना है, कितने दिन तक रहना है, वहाँ का फेयर कितना होगा, जो भी छोटी से छोटी बात। तो इसी वजह से अगर आप इनकी पत्नी हैं तो आपको काफ़ी निश्चिंत रहना होगा, क्योंकि जो भी छोटी मोटी बातें हैं जो कि नॉर्मल स्त्री वर्ग देखती है तो वो जो सभी बातें हैं वो ये जो Kanya Rashi के जो पति है वो देख लेंगे और उनका नेचर ही उस प्रकार का होता है, तो उनमें उनको ये बात कभी अलग से दिखाई नहीं देती। और इनका जो रहन सहन होता है वो भी काफ़ी नॉर्मल होता है, बहुत ज़्यादा लैविश लाइफस्टाइल इनको पसंद नहीं आती या फिर पसंद नहीं करते, तो जो भी ट्रेंडिंग फैशन, जो भी छोटी मोटी फैशन है वो कर लेंगे। लेकिन मोटे तौर पर देखा, अगर देखा जाए तो इनका जो इंटेलेक्ट लेवल होता है वो काफ़ी अच्छा देखा जाता है। उसी तरह और दो तीन बातें थोड़ा सा इनको जो फिजिकल जो बातें होती है वो थोड़े से कम रहते हैं, मतलब किसी ना किसी प्रकार की व्याधियाँ यह जो व्यक्ति है छोटी मोटी भी रहती है, वो जो थोड़े मतलब इनकी जो रोग प्रतिकारक शक्ति है वो थोड़ी कम होती है, मतलब किसी ना किसी प्रकार के प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन इनमें देखे जाते हैं स्वास्थ्य के बारे में। तो मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो स्त्री वर्ग से बारे में अगर देखा जाए तो ये जो इनका जो इंटरेक्शन होता है वो काफ़ी अच्छा होता है और एडजस्ट करने वाली बात या फिर गॉसिपिंग, गॉसिपिंग तो नहीं कह सक-, कह सकते, लेकिन शेयरिंग की जो बातें होती है वो इनमें काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। अब यहाँ पर इस राशि में तीन नक्षत्र आते हैं, जैसे कि उत्तरा नक्षत्र का जो एक चरण है वह सिंह राशि में आता है और जो तीन चरण है वो इस राशि में आते हैं, जैसे कि उत्तरा, हस्त और चित्रा। ये जो तीन नक्षत्र है, ये तीन नक्षत्र इस राशि में आते हैं। उत्तरा नक्षत्र के तीन चरण और हस्त संपूर्ण जो नक्षत्र है उसके चार चरण और चित्रा नक्षत्र के जो दो चरण हैं वो इस राशि में आते हैं। जैसे कि उत्तरा नक्षत्र है उसमें ये जो सभी बातें हैं वो देखी जाती है, लेकिन जो भी हमने बात अभी डिस्कस की Kanya Rashi की, तो वो जो सभी गुण हैं वो सभी गुण हस्त नक्षत्र में काफ़ी ज़्यादा देखे जा सकते हैं। मतलब जो भी कहने से मतलब, और इनका जो नेचर है, हस्त नक्षत्र के जो व्यक्ति होता है होते हैं उनका जो नेचर होता है वो थोड़ा सा सॉफ्ट होता है, मतलब बहुत सी जो पॉजिटिव क्वालिटीज़ है वो आपको हस्त नक्षत्र में देखी जा सकती है। अब यहाँ पर जो प्रैक्टिकल नेचर वाली बात या फिर दूसरों पर विश्वास नहीं रखना, ऐसे जो थोड़े से एक्सट्रीम वाली बातें हैं ना, वो चित्रा नक्षत्र में थोड़ी देखी जा देखी जा सकती है। लेकिन चित्रा नक्षत्र के जो व्यक्ति होते हैं उनका जो सौंदर्य होता है वो काफ़ी अच्छा देखा जाता है। मतलब Kanya Rashi के जो चित्रा नक्षत्र, लेकिन इनका जो स्वभाव है, नेचर है, वो थोड़ा सा तीखा देखा जा सकता है, या फिर प्रैक्टिकल नेचर की जो मैंने बात कही उसमें ये जो चित्रा, चित्रा नक्षत्र के जो व्यक्ति है वो ज़्यादा आगे हो सकते हैं। लेकिन उत्तरा और हस्त ये जो दो नक्षत्र है, खास करके जो हस्त नक्षत्र है उनमें जो क्वालिटीज़ है Kanya Rashi की वो बहुत ही ज़्यादा देखी जाती देखी जाती है। तो कुल मिला के देखा जाए तो जो Kanya Rashi के जो पति होते हैं वो एडजस्ट करने वाले होते हैं, मतलब किसी भी प्रकार के बड़े प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आपको इनके बारे में देखे जा नहीं जा सकते। अब यहाँ पर दो तीन बातें जिसके ऊपर आपको ध्यान देना आवश्यक है कि पैसे के जो भी मामले हैं वो थोड़ा सा आपको क्लियर रखने होंगे, या फिर अगर आप बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करते हो तो उनको वो पसंद नहीं आता। और दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, अगर आपकी वाणी मतलब पत्नी की वाणी अगर एरोगेंसी वाली होगी तो अर्थात ये जो व्यक्ति है वो पसंद नहीं करते। लेकिन मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो Kanya Rashi के जो व्यक्ति या फिर पति जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा कमांडिंग या फिर एग्रेसिव या फिर पॉजिटिव नेचर जिसे हम कहते हैं वो नहीं होते। हालांकि आपको जो ट्रांसपेरेंसी है वो उनके साथ रखनी है। अगर आप दोनों में किसी प्रकार के प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन आते हैं तो एडजस्ट करने वाले नॉर्मली देखा जाए तो Kanya Rashi के जो पति होते हैं वो ही देखे जा सकते हैं। आपके इसके संदर्भ में विचार क्या है, आपके अनुभव क्या है, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।